यार भाषण दे रहा था। तो मेरे प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम आपको कक्षा दस की मॉडल पेपर के बारे में बात करना चाहते हैं। तो मेरे प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो में यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, ये 2023 का 23-24 का मॉडल पेपर है। इस 23-24 के मॉडल पेपर में आपको किस तरह से बताया जा रहा है, ध्यानपूर्वक देखिए। समय दिया गया है तीन घंटे पंद्रह मिनट, जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है, और पूर्णांक दिया है सत्तर नंबर। ये क्लास टेंथ का है गणित का पेपर। तो मेरे प्यारे बच्चों, निर्देश में दिया गया प्रारंभ के पंद्रह मिनट परीक्षार्थी को पढ़ने के लिए। तो मेरे प्यारे बच्चों, इन इतने जितने भी यहाँ पर दिए गए हैं बात, ये सब आपको अवश्य पढ़ लेना है, जिससे कि आपके सारे मतलब कि क्वेश्चन के जवाब और कैसे कैसे क्या करना है, कितने खंड है, कितने खंड में कितने प्रश्न हैं, क्या क्या दिया गया है, सब कुछ आपको इसमें लिखा हुआ मिलेगा। इसको आप अच्छे पूर्वक पढ़ लीजिएगा। और पंद्रह मिनट ये पढ़ने के बाद, समझने के बाद, तब अपना स्टार्ट करेंगे खंड अ से। तो मेरे बच्चों, खंड अ में लिखा गया है बहुविकल्पी प्रश्न। बहुविकल्पी प्रश्न में आपको 20 क्वेश्चन दिए जाएंगे, उस 20 क्वेश्चन का एक एक करके आपको जवाब देना होगा। तो मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पे किस प्रकार से आपको सभी क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ध्यान देखिए। यहाँ पे पहला क्वेश्चन दिया गया है, यहाँ पे दो संख्याओं का एलसीएम, एलसीएम दिया गया है साठ, एचसीएफ दिया गया है तीन। कह रहा है एक संख्या बारह तो दूसरी संख्या क्या होगी। तो मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पे हम लोगों ने पढ़ा है फर्स्ट नंबर गुणे सेकंड नंबर इक्वल टू एलसीएम गुणे एचसीएफ। ये शॉर्ट में मैं लिख दे रहा हूँ, ठीक है, एलसीएम गुणे एचसीएफ। तो मेरे प्यारे बच्चों, इसी फार्मूला पे आपको रख के इसे सॉल्व करना है। जैसा कि इसका आप लोगों को एलसीएम पता है साठ है, रख दे रहे हैं साठ। एचसीएफ सवाल में दिया गया है तीन है, रख दे रहे हैं तीन। फर्स्ट नंबर यहाँ पे सवाल में दिया एक संख्या कितना है बारह, तो रखते हैं यहाँ पे फर्स्ट नंबर की जगह बारह। तो दूसरी संख्या, दूसरी संख्या पूछा है, चलिए दूसरी संख्या नहीं पता, इसको दूसरी संख्या ही रहने देते हैं। अब यहाँ पे सेकंड नंबर के पास ये बारह क्या दे रहा है गुणा, तो अगली साइड क्या देगा डिवाइड देगा। तो सेकंड नंबर क्या होगा बेटा यहाँ पे, सेकंड नंबर इक्वल साठ गुणे तीन भागे बारह। तो यहाँ पे भाग देंगे जब बेटा बारह से भाग दे देंगे तो यहाँ पे बारह से कैंसिल करेंगे, बारह पंजे साठ, कितना हो जाएगा साठ हो जाएगा। तो ये पाँच आ गया, पाँच और तीन कितना हो गया पंद्रह। तो यहाँ पे सेकंड नंबर हो गया कितना पंद्रह। तो मेरे प्यारे बच्चों, इसी तरह से आप क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ठीक है। चलिए, तो आप क्वेश्चन को इस तरह से सॉल्व करते रहिए, जिससे कि आपका सारा क्वेश्चन सॉल्व होता रहे। ठीक है, तो यहाँ पे आपको दिख रहा है, यहाँ पे ऑप्शन नंबर सेकंड दिया गया। इसी प्रकार से आप सॉल्व करेंगे, सारा क्वेश्चन हो जाएगा। इस प्रकार से ही क्वेश्चन आएँगे बेटा। फिर सेकंड क्वेश्चन यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, ये ऑप्शनली आपको लेक्चर वगैरह सब पढ़ लेना है, जितने भी इम्पोर्टेंट नोट्स लिखाए गए हैं वो पढ़ लेना, उसी में है, और जो नोट करके लिखवाया गया उसको पढ़ लेना। ठीक है, फिर सेकंड यहाँ पे देखिए, ये सेकंड क्वेश्चन, ये भी आपको जो आपको पढ़ाया गया था ना, A one upon A two equal B one upon B two equal C one upon C two. बेटा ये जो तीन फैक्ट आपको लिखवाए गए थे, ये तीनों फैक्ट को आपको लर्न कर लेना है। लर्न करने के बाद इस क्वेश्चन का जवाब आप आसानी से दे सकते हैं, जैसा कि आपको सभी क्लासेस में बताया गया होगा। ठीक है, इसी प्रकार से आप सॉल्व करते रहेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर यहाँ पे देखिए चौथा क्वेश्चन आपको कह रहा है कि वह सबसे बड़ी संख बड़ी से बड़ी संख्या जिससे सत्तर और एक सौ पच्चीस को विभाजित करने पर क्रमशः शेषफल पाँच और आठ प्राप्त होता है। मेरे प्यारे बच्चों, जैसा कि आपको पता होगा, ये दो संख्याएँ दी गई, इस प्रकार के सवाल को हम लोग सॉल्व कर चुके हैं। यहाँ पर लिखा गया शेषफल कितना है, पाँच और आठ प्राप्त होता है। तो मेरे प्यारे बच्चों, कुछ नहीं करना नहीं है, बस इन दोनों संख्याओं का जो सत्तर है और जो पच्चीस, एक सौ पच्चीस है, सत्तर और एक सौ पच्चीस क्रमशः दिया गया बेटा, तो एक बार पाँच इसमें से माइनस कर दो, आठ इसमें से माइनस कर दो, जो बेटा आएगा उसका एच सी एफ निकाल लेना, आपका आंसर प्राप्त हो जाएगा। ठीक है, इसका आंसर लगभग तेरह ही आएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे चौथा सवाल, पांचवा सवाल आपका है दो, सॉरी तीन के प्रथम पाँच गुणजों का योगफल। मेरे प्यारे बच्चों, तीन के प्रथम पाँच गुणजों का योगफल कैसे निकलेगा, ध्यान से देखिए। फार्मूला हम लोग पढ़े थे, प्राकृतिक संख्याओं का योग N N plus one by two. इस फार्मूले के अकॉर्डिंग करने के बाद ये प्राकृतिक संख्या है, कितनी प्राकृतिक संख्या बोला है बेटा, तीन के पाँच गुणज, यानी पाँच का गुणज करना है, यानी एन का मान कितना रखना है बेटा, पाँच रखना है, और तीन का पूछा है तो तीन का सामने गुणा करके हल कर देना बेटा, आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, इसी प्रकार से इस कथन को आपको जवाब दे देना है पढ़ के, जो लेक्चर वगैरह लिखाया गया है। ठीक है, इसी प्रकार से नीचे आपको विकर्ण का मान फार्मूला आपको बताया गया है बेटा, इस, इसको फार्मूले के अकॉर्डिंग रख करके A B C D, A B B C A C निकाल करके कर लेना है। ठीक है, नेक्स्ट इसी प्रकार से यहाँ पे देखिए बेटा, के का मान पूछा है, किसका मान, के का मान। तो मेरे प्यारे बच्चों, जैसा कि यहाँ पर एक मूल दिया गया, एक मूल का मतलब क्या है बेटा, x की वैल्यू दिया गया, x की वैल्यू एक बटे दो, यानी x जहाँ जहाँ है बेटा वहाँ पे एक बटा दो रख के उस बराबर में जीरो करके सॉल्व कर देना है, जो आंसर आएगा वही आपका आंसर हो जाएगा, मतलब जो आंसर आएगा ऑप्शन में आपको मिलता रहेगा, आंसर हो जाएगा। ठीक है, इस प्रकार से नवा क्वेश्चन आपको जैसा कि सवाल में दिखाई दे रहा है, समरूपता का नियम आपको पढ़ के जाना है बेटा, ये भी पढ़ लेना है। इसी प्रकार से मॉडल पेपर बनेगा बेटा।
आपका बोर्ड का पेपर बनेगा। इस प्रकार से एक अंदाज़ा है, आपको ऐसे ही पढ़ करके जाना है सारे लेक्चर को, जितने भी लेक्चर लिखवाए गए हैं, नो मतलब नोट करके लिखवाए गए हैं, इम्पोर्टेंट स्टार लगवाया गया है, सब अच्छे से पढ़ लेना, ठीक है। तो यहाँ पे नीचे देखिए मध्यिका की माप ज्ञात करनी है। देखिए यहाँ पे मध्यिका की माप ज्ञात करनी है, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए और सभी क्वेश्चन जो भी डाउट्स वगैरह होते हैं कमेंट बॉक्स में करिए, आपके लिए नया वीडियो बनता जाएगा, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। इसी प्रकार से यहाँ पे ट्रिग्नोमेट्री का ये सवाल है बेटा, यहाँ पे सॉरी यहाँ पे बेटा वन नहीं, यहाँ पे ज़ीरो होगा, ठीक है, ये वन नहीं ज़ीरो है, ठीक है। तो यहाँ पे वन नहीं ज़ीरो होगा, वो गलत हो चुका है, यहाँ पे इसका आंसर वन बाई टू होगा। तो मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पे वन नहीं ज़ीरो करके लगाएँगे, ठीक है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे बेटा दिया गया है sine two A, sine two A equal to two sine A. तो मेरे प्यारे बच्चों इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और थीटा का मान का सॉरी ए का मान पूछा गया, कह रहा है जबकि एक ए बराबर है, तो सबका मान रख करके इसको बेटा सॉल्व कर लेना है, लगभग लगभग जो भी आएगा आपका आंसर हो जाएगा। फिर इसी प्रकार से देखिए तेरहवां क्वेश्चन आपका बेटा यहाँ से, ये क्वेश्चन बहुत ईजी आपके क्लास में भी करवाया जा चुका है, ये भी करवा चुका है, है। तो चलिए ये क्वेश्चन किस प्रकार से करेंगे बेटा, टेन थीटा यहीं पे रहने देंगे, ये चा, चार यहाँ पे मल्टीप्लाई बेटा, तो इस साइड क्या देगा डिवाइड, यानी कितना का टेन थीटा बराबर हो जाएगा थ्री अपान फोर। इसको ट्रायंगल बना करके बेटा लगा देना है, ठीक है। इस प्रकार से ये क्वेश्चन आपका सॉल्व हो जाएगा। फिर नीचे देखिए यहाँ पर ये वाला, इसको आपको करना कुछ नहीं बेटा, इसको बस साइन कॉस में कन्वर्ट करके लगा देना है। कैसे कन्वर्ट करेंगे बेटा, देखिए सेक को हम लिख सकते हैं वन अपन कॉस, ठीक है, और टेन को लिख सकते हैं साइन थीटा बटे कॉस थीटा, और बगल में जो ब्रैकेट वाला दूसरा है ये वाला, इसको ऐसे लिख देंगे, ठीक है। तो फिर उसके बाद देखेंगे ना ये लेफ्ट साइड वाला वन प्लस में साइन थीटा हो जाएगा और बटे में कॉस थीटा। देखिए यहाँ पे डिनोमिनेटर जब सेम होता है तो हम उसके न्यूमिनेटर को ऐड कर देते हैं। फिर बगल में ये नेक्स्ट ब्रैकेट वाला लिख दे रहे हैं वन माइनस साइन थीटा, जगह नहीं है थोड़ा सा इसी में लिख दे रहे हैं। तो यहाँ पे जब मल्टीप्लाई हो जाएगा बेटा ऊपर ऊपर का, ध्यान से देखिए हम दिखा रहे हैं आपको, वन मिनट, ये इन दोनों का जब मल्टीप्लाई हो जाएगा ना तो आपको मिलेगा one square, one square minus sine square theta, या हम कह सकते हैं एक कोष्टक में ए प्लस बी और ए माइनस बी, इस फार्मूले के अकॉर्डिंग करके उसको सॉल्व कर देंगे, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो यहाँ पे देखिए बेटा, ये ये क्वेश्चन आपको बस कंफ्यूज करने के लिए लगाया गया है, बस और कुछ नहीं है। देखिए सवाल में लिखा गया है यह त्रिज्या सात सेमी है, त्रिज्या नाम का दिया बेटा। सवाल में आंसर ऑप्शन को ज़रूर एलिमिनेट करिएगा बेटा। ऑप्शन को अगर आप एलिमिनेट करेंगे तब आपका आंसर समझ में आ जाएगा कि हमको करना क्या है। बिना ऑप्शन एलिमिनेट किए आप सवाल को सॉल्व नहीं कर सकते। सॉल्व करेंगे तब आपका क्वेश्चन सही होगा, अन्यथा आपका गलत हो सकता है। इसीलिए बिना समझे बिना सोचे सवाल को सॉल्व ना करें। सवाल का आंसर ज़रूर देख लें ऑप्शन में। तो यहाँ पे ऑप्शन देखते हुए सॉल्व करेंगे बेटा। ऑप्शन देखो इस प्रकार से इसमें मान कुछ नहीं रखा गया, बस आपको नॉर्मली इसको सॉल्व करना है। तो इस प्रकार से तो बेटा आगे देखिए यहाँ पे सवाल। तो यहाँ पे इस प्रकार से यहाँ पे मान नहीं रखा गया बेटा, बस ऐसे ही डायरेक्टली वैसे ही पूछ लिया गया है त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल बताइए। तो यहाँ पे त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल वाला इसमें से आपको जो फार्मूला पता है, रियलिटी फार्मूला आपको तो बताया गया है, उस फार्मूले को अच्छे से पढ़िए और ऑप्शन को टिक करिए। ठीक है, मान रखने की ज़रूरत नहीं है इसमें, ऐसे इस प्रकार से कंफ्यूजन करके दे सकता है, इसलिए पढ़ के जाइए, फार्मूला सब याद करके जाइए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन का रहा है, एक सुराही निम्नलिखित का संयोजन है। बेटा सुराही आपको तो बनाना आता ही होगा, सुराही लगभग इस प्रकार से होता है, एक गोला होता है, ठीक है, उसके ऊपर एक बेलन होता है। तो बेलन और सुराही, बेलन और अर्ध सॉरी गोले, इन दोनों को मिला करके बनाया गया है। फिर इसी प्रकार से नीचे देखिए, एक से दस तक के धनात्मक विषम संख्या। तो बेटा एक से दस तक की धनात्मक विषम संख्या जो होता है उसका माध्य पूछा है। क्या पूछा है? माध्य। बेटा माध्य का फार्मूला क्या होता है? माध्य का फार्मूला सभी पदों का योग, सभी पदों का योग बटे में पदों की संख्या। ध्यान देखिए, बोल दे रहे हैं आपको क्योंकि इसमें लिखने के लिए जगह कम है ना, इसीलिए। तो यहाँ पे माध्य बराबर होता है सभी पदों का योग बटे पदों की संख्या। ठीक है, तो सबको ऐड कर लेंगे, जितने एक से दस तक जितनी विषम संख्या ऐड करने के बाद उनके पदों को यानी दस नंबर आएगा, दस नंबर से भाग दे देंगे, जो ऑप्शन आपको मिलेगा आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से आप सॉल्व करेंगे। इसी प्रकार से माध्यिका, माध्यिका का फार्मूला लगा करके सॉल्व कर देंगे। बहुलक और माध्य, माध्यिका, ये सब फार्मूला आपको अच्छे से लगा लेना क्योंकि इसमें जगह कम है इसलिए ऐसे ही बता दे रहे हैं। फिर इसमें भी आपको देखिए ये भी वही है, सॉल्व करिए। यहाँ पे प्रायिकता पूछा गया है, प्रायिकता को भी आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ज़्यादा प्रायिकता से क्वेश्चन नहीं आता, दो दो क्वेश्चन एक क्वेश्चन आता है बस, ज़्यादा नहीं। फिर यहाँ पे स्पष्ट कीजिए ये भाज्य है कि नहीं बेटा, इसको सॉल्व करके गुणा वगैरह करके जो भी जोड़ घटाना दिया जाएगा उसको सॉल्व करके चेक कर लेना क्या वह भाज्य है या अभाज्य, अगर है तो कारण बता दीजिएगा, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। फिर यहाँ पे देखिए और उसमें भी कारण बताना है। अब यहाँ पे खंड ब हम लोग सॉल्व कर रहे हैं बेटा, कॉट थीटा दिया गया है, बस इसी में मान रख करके साइन कॉस का निकाल करके सॉल्व कर देंगे। ठीक है, फिर यहाँ पे दो घन वाला क्वेश्चन दिया गया है, घन। इस क्वेश्चन को आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा बेटा, ऐसे ही क्वेश्चन घन वाला पूछा जाता है, इसको सॉल्व कर लीजिएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है माध्य ज्ञात करना बेटा। तो यहाँ से आपको माध्य ज्ञात कर लेना है, वर्ग अंतराल वाला माध्य है बेटा, आसानी से सॉल्व हो जाएगा, इसे सॉल्व करिएगा। बस इसे क्या करना है, साड़ी आपको बनाना सिखाई गया है, साड़ी बना लीजिए। सारणी बनाने के बाद जितनी भी साड़ी आपको बताया गया है उसे आप अच्छे से पढ़ेंगे तभी हो पाएगा, वरना नहीं हो पाएगा। तो इसलिए समझदारी से अच्छे से साड़ी बनाइए। सारणी में आपको बताया ही गया है वर्ग अंतराल कैसे कैसे करना है। तो यहाँ पे लाइन खींचने के लिए एक मिनट, ठीक। तो यहाँ पे वर्ग भर देंगे बेटा, यहाँ पे फ्रीक्वेंसी भर देंगे और यहाँ पे एक्स आई निकाल करके बगल में एफ एक्स निकाल करके हटा देंगे, फटाफट मान निकाल देंगे, ठीक है। और माध्य का फार्मूला आपको तो पता ही होगा, बताया गया होगा ना, एक्स बार इक्वल टू आपके क्लासेस में। तो, तो यहाँ पे माध्य इक्वल टू क्या होता है, sigma F X upon sigma F. बेटा इस फार्मूले से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये सॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ पे अनुपात गण अनुपात इनको बेटा आप निकाल लीजिएगा, अनुपात ए बी सी करके, ठीक है। अनुपात निकालने के बाद यहाँ पे समदूरस्थ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन समझिए, इसको, इसको संबंध आपको ज्ञात कर लेना है। फिर यहाँ पे इसका शून्य ज्ञात कर लेना है। ये छोटा छोटा क्वेश्चन है, दो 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 चार चार नंबर का अब आ गया है। देखिए यहाँ पे ये क्वेश्चन बेटा आपको जैसा कि बताया गया ये है कि ये सब क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो चार नंबर का क्वेश्चन पूछा गया, पढ़ लीजिएगा, ठीक है। और यहाँ पे स्पर्श रेखाएँ समांतर होती हैं, वृत्त से क्वेश्चन है बेटा। ये क्वेश्चन स्पर्श रेखा से रिलेटेड आपको अच्छे से पढ़ लेना है। स्पर्श रेखा लगभग मैक्सिमम 2018 से मैक्सिमम पूछा जा रहा है, इसलिए स्पर्श रेखा पढ़ना जरूरी है वृत्त की। फिर यहाँ पे आगे क्वेश्चन दिया गया है प्रायिकता से, इसको भी थोड़ा सा प-, हाँ पढ़ लेना, इसको भी, इसको भी। इस प्रकार से क्वेश्चन है, थोड़ा थोड़ा पढ़ते रहिए। और यहाँ पर फिर से बारंबारता यक्स और वाई का मान, जैसा कि आज के ही क्लास में आपको बताया गया है, यक्स और वाई का मान पी क्यू कई क्वेश्चन कराया गया है, पढ़ लीजिएगा, आपका मान ये भी निकल जाएगा। फिर नीचे आइए बेटा, यहाँ पे देखिए ये क्वेश्चन छः नंबर का है। जैसा कि आपको हर क्लास में जितनी बार आपको पढ़ाया गया बेटा, बताया गया है कि अंकों जो अंक होते हैं उनसे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हैं ज़्यादा ज़रूरी है। देखिए छः नंबर का क्वेश्चन है, इकाई दहाई अंक वाला ये क्वेश्चन पढ़ लीजिए। उम्र से संबंधित देखिए ये भी छः नंबर का है। और जो ट्रिग्नोमेट्री का है और नंबर उन्नयन से रिलेटेड ये भी छः नंबर का है। देखिए दो दो क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। और यहाँ पे शंकु से भी छः नंबर का क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। ये भी आपका पृष्ठीय क्षेत्र। तो बेटा इस प्रकार सभी क्वेश्चन को पढ़िए, आपका नंबर बहुत बेस्ट जाएगा, लेकिन तैयारी अच्छी होनी चाहिए। फार्मूला रिलेटेड आपका कैलकुलेशन बहुत फास्ट होना चाहिए और कैलकुलेशन में कोई भी मिस्टेक होनी चाहिए। तो आज के इस वीडियो लेक्चर में बस इतना ही। आपको मैथ की कुछ टूल्स वगैरह जो भी मॉडल पेपर थी समझाना था बता दिए। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।